हेलो फ्रेंड्स मेरे चैनल पे आप सब का स्वागत है आज मैं आप सब के साथ एक पंडाल वाला टोपियारी बनाने जा रहे हूं तो इसके लिए फ्रेंड्स हमको एक पॉट के जरूरत होगा चाहे कुछ इससे बड़ा हो या छोटा हो तो एक पॉट ले लेंगे और फिर उ हिस्सा आगे के पार्ट को छोड़ेंगे अगर हमको आर्च वाली टोपियारी बनाना होता तो दोनों बड़ावर हिस्सा छोड़ते लेकिन हमको पंडाल वाली बनाना है तो इसके लिए पीछे हम ज्यादा छोड़ेंगे और आगे कम छोड़ें यानि कि तीन हिस्सा पीछे और एक किस आ गया और इसके लिए हमको कुछ cutting की जरुवत पड़ेगा तो बहुत पहले फ्रेंट जैसा कि आप देख रहे हैं इस तरह के pot में हम cutting लगाया थी ये भी मेरा cutting seeing growth है सालवर पहले में इसमें cutting लगाया थी आप देख रहे हैं कि इसका कितना अच्छा growth हुआ है तो इसी तरह का एक मेरा pot और था जिसके cutting को लेकर के मैं ये पंडाल बनाई हूँ तो इसके लिए मेरे पास friends एक बिजली का तार था जिसको मैं swail में लगा दी हूँ दोनों तरफ से दबा करके और दो cutting जैसा कि आप देख रहे हैं एक इधर है और एक इधर है और बीच में ये बिजली वाला तार है इस तरह से लेते हुए friends दो cutting इधर से और दो cutting इधर से करते हुए एक तार की सहायता से इस तरह की तार आपके पास जैसा भी हो उस तरह से लेके लपेटते हुए दोनों तरब से मैं यहां करके मिलाई हूँ जैसा कि आप देख रहे हैं एक उपर अच्छा सा बन के आएगा और और कटिंग फ्रेंट जैसा कि आप देख रहे हैं यह कटिंग कुछ-कुछ दूरी पे मैं लगाते गई हूँ और बीच में कुछ छोटा लगाई हूँ ताकि बाद में यह आपस में मिलकर यह अच्छा घना बन जाए अब कडीब से देखें फ्रेंट यह सब मैं कटिंग बड़ा बड़ा था जिसको मैं इधर से लगाते गई हूँ और यह जब भर जाएगा पूरा एक दिम एक घना एक अच्छा सा पंडाल के रूप ले लेगा इसके लिए फ्रेंट्स हमको समय समय से कटिंग करना होता जैसा कि आप देखें अभी तो मैं लगा चुकी हूँ इसमें लेकिन कटिंग ने की हूँ आपको देखें जैसे कि यह बाहर दीख रहा है तो इसको मैं कटिंग करने के लिए फ्रेंट्स आप जड़ा शाभी ना डरें कटिंग से ही मेरा पंडाल अच्छा बनेगा उपर घना चारों तरफ से भर जाएगा और एक कटिंग मैं काटूंगी तो वहां से दो कटिंग दो निकलेगा और मेरा प्लांट काफी बुसी होगा जैसे कि मैं यहां से अगर काट रही हूं तो यहां से दो निकलेगा तो यह ज्यादा घना यह सारा चीज प्रेंट्स भर जाएगा इस तरह से मैं पूरी पंडाल का जितना भी है मैं सब को कटिंग करूंगी इस तरह से करते जाएं और यहां से दो दो निकलेगा और मेरा प्लांट काफी भूसी दिखने लगेगा तो इस तरह से फ्रेंट्स सब को मैं कटिंग कर दूँगी एक टाइम के बाद यह बहुत ही सुन्दर सा मेरा पंडाल तयार होगा उसके बाद इसमें फ्रेंट्स कोई भी परतीमा को आप सजा करके रख सकते हैं अभी मैं डेकुरेशन के तोड़ पर इसके जितने कटिंग थे फ्रेंट्स मैं इसमें डाल दी हूं वह इसमें कटिंग कभी काम आ सकता है इसमें जर आ जाएगा तो मैं इसको निकाल के अल dispatch में लगा सक्ति हूँ तो अभी है मेरे पास एक स्ट्रों है इसको माई यह हैं लगा यहीं हैं तो ईछ आप अप लोगो दिखाना ही चाह रहे हूं कि आप कुछ भी इसमें रह्क के और अच्छ़ा सा टूपियारी का लूख आप दे सकते हैं तो यह था फ्रेंज आज जेट का पंडालवारी टूपियारी के बिसे में और इस तरह से अच्छा से अच्छा टूपियारी तैयार हो जाता है तो अगर मेरी ये जानकाड़ी जेट की पंडालवारी आप सबको अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक, अब सस्क्राइब, सेयर करना ना भूले, ओके फ्रेंड्स, बाई